हाय एवरीवन, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आपका Auto Rickshaw पर जो बार-बार स्टार्ट ऑफ हो जा रहा है तो उसको कैसे ठीक कर पाओगे। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। और आप सारा ने काफ़ी कमेंट किया है मुझे इस बात को लेके कि भाई ये बताओ कि हमारा गाड़ी का जो स्टार्ट बार-बार ऑफ हो जा रहा है, इसमें क्या दिक्कत है और इसको हमको कैसे सॉल्व करना है। देखिए गाइस, मुझे काफ़ी सारा एक्सपीरियंस है, इसकी वजह से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो चलिए इसके लिए मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ कि कैसे आपको फाइंड आउट करना है, आप कहाँ पर आपका एग्जैक्टली ये प्रॉब्लम है। तो चलिए मैं आपको प्रैक्टिकली बताता हूँ। तो गाइस यहाँ पे मेरा डिग्गी का जो है चाबी ले लिया, यानी कि तो आपको मैं अभी प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ कि कैसे आपको फाइंड आउट करना है। बार-बार आपका जो ऑटो का Auto Rickshaw का स्टार्ट ऑफ हो जा रहा है, तो मैं आपको बताता हूँ। तो ये देखिए, आपको इस डिग्गी को पहले ओपन करना है और अभी मैं आपको बताता हूँ। ओके गाइस, यहाँ पे तो गाइस ये देखिए, ये है ऑटो का इंजन। आप ध्यान से देखिए, यहाँ पे मेरा ऑटो पर दो प्लग है, यहाँ पे लेफ्ट साइड पर एक है और राइट साइड पर एक है, ठीक है। ये देखिए, तो ये एक है और यहाँ पे लेफ्ट साइड पर एक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे देखना है कि आपका ये जो प्लग का जो नोजल है या प्लग में जो नोजल लगा हुआ है उसको इस तरह से आप खींचोगे तो ये आ जाएगा। तो ये देखिए, तो सबसे पहले ये देखना है कि उसका अंदर कोई जंग वगैरह जम जाता है, इसके कारण आपका जो ऑटो है Auto Rickshaw पर बार-बार स्टार्ट ऑफ होने का प्रॉब्लम हो जाता है। तो उसको मैं यहाँ पे फिट कर देता हूँ। तो फिट करने के लिए उसको इस तरह से आप लगा के थोड़ा हाथ से प्रेस करोगी तो ये लग जाएगा। ओके, और दूसरी बात यह है, यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, ये देखिए ये ऑयल का टंकी है, यानी हमारा जो पेट्रोल का टंकी है, ये जो पाइप होता है यहाँ पे देखिए, ये पाइप जाता है कार्बेटर पर। यहाँ पे एक कार्बेटर पर यहाँ पे आप देख सकते हो, ध्यान से मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पे आप देखिए ये जो पाइप है यहाँ से जाके यहाँ पे यहाँ पे आके ये जो कार्बेटर है उस पर लगा हुआ है। तो ठीक है, तो उसको आपको चेक करना है, उसको निकाल के आपको चेक करना है उसमें प्रॉपरली ऑयल आ रहा है या नहीं। अगर इसमें भी आपका प्रॉपरली ऑयल नहीं आएगा तब भी ये दिक्कत आपको आ सकता है। और तीसरी बात है, यहाँ पे एक आप देख सकते हो एयर कैलेंडर है, यानी यहाँ पे जो है एयर कैलेंडर को साफ़ करना होता है। तो हमको क्या करता है, बहुत दिन हो जाता है इसका बाद भी हम यहाँ पे हमारा जो एयर कैलेंडर है वो ठीक नहीं करता है, साफ़ नहीं करता है। इसके वजह से हमारा जो गाड़ी का टान है वो काफ़ी सारा कम हो जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको दिखना है, यहाँ पे मैंने दिखा दिया कि पहले आपको प्लग चेक करना है, दोनों साइड का जो प्लग होता है, यहाँ पे एक देखिए और यहाँ पे आप देख सकते हो दूसरा है। उसका बाद आपका टंकी से आपको प्रॉपरली यहाँ, यहाँ तक पेट्रोल आ रहा है या नहीं, आप इस तरह से चेक कर सकते हैं। यहाँ पे एक लॉक है, उसको निकाल कर आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। अगर ये दोनों ठीक है, सही है, तो आप एक बार एयर कैलेंडर को साफ़ कर लीजिए। हो सकता है इसकी वजह से आपका गाड़ी थोड़ा बहुत मतलब टान जो है वो कम हो रहा है पहले से। तो उसके बाद आपको क्या करना है गाइस, अभी आपको मैं बताता हूँ। आपको मेन प्रॉब्लम आता है ये कार्बेटर पर। तो ये कार्बेटर जो है ना गाइस, यहाँ पे मैं फुल्ली दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे एक पिस्टन रहता है, ठीक है, मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये जो कार्बेटर है इस पर एक पिस्टन रहता है, तो इस पिस्टन को आपको साफ़ करना है। कैसे, उसको इस तरह से आप निकाल कर साफ़ कर सकते हो। देखिए लेफ़्ट साइड पर जो मैं घुमा रहा हूँ, ठीक है, घुमाने के बाद ये ये खुल जाएगा। देखिए मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, तो ये देखिए इस तरह से यहाँ पे टेट रहेगा। तो ये ये आप देख सकते हो, उसको निकाल कर आपको दिखना है कि आपका जो पिस्टन है और पिस्टन पर कोई ख़राबी तो नहीं आया है। यहाँ पे भी जंग जम जाता है, इसके कारण से आपका जो ऑटो है वो बार बार मिस करता है। इसकी वजह से आपका ऑटो का जो स्टार्ट है वो बार बार ऑफ हो जा रहा है या ऑफ होता है। तो चलिए उसको मैं फिर से लगा देता हूँ। तो गाइस मैंने आपको यहाँ पे दिखा दिया है जो तीन चार कारण से आपका स्टार्ट बार बार ऑफ हो जाता है, तो ये आपको चेक करना है। तो कभी-कभी ऑटो पर एक ही प्लग रहता है, तो उसको आप निकाल के यानी उसको खोल के अच्छी तरह से पेट्रोल से साफ़ कर दीजिए, तब भी आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और दूसरी बात यह है कि मैंने यहाँ पे दो प्लग दिखा दिया, तो दोनों प्लग पर प्रॉब्लम आ सकता है। और उसका बाद यहाँ पे मैंने दिखा दिया है आपको कि टंकी से जो ऑयल आता है, जो पेट्रोल आता है, वो प्रॉपर्ली यहाँ पे अगर कार्बोरेटर पर नहीं गया होगा तो भी ये दिक्कत आता है। तो चलिए आगे जाके मैं और भी दिखाने की कोशिश करता हूँ कि कैसे आपको फाइंड आउट करना है आगे जाके कि आगे में कुछ प्रॉब्लम है या नहीं। तो चलिए, तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो मैं ऑटो का सीट पर बैठा हुआ है और अभी मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे क्या प्रॉब्लम आ सकता है बार बार स्टार्ट ऑफ होने का। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक चौक केबल है, अगर ये खींचा हुआ रहेगा, कभी-कभी ऐसा होता है, मेरा साथ भी ऐसा हुआ है कि ये खींच के मैं भूल जाता हूँ, ठीक है। तो उसकी वजह से क्या होता है, ज़्यादा ऑयल कंज्यूम करता है, यानी ज़्यादा पेट्रोल कंज्यूम करता है गाड़ी। और अगर आपको यहाँ पे आपको दिखना है, सबसे पहले आपको दिखना है, अगर सुबह में आप स्टार्ट कर रहे हो तो उसको खींच के आप स्टार्ट करो तो तुरंत हो जाता है, लेकिन वो क्या करता है हम भूल जाता है कभी-कभी। तो उसको आपको आपको ध्यान रखते हुए ये काम करना चाहिए, उसको तुरंत ही आपको नीचे प्रेस करके आपको बराबर रखना है, या ऊपर खींचोगे तो आपको ज़्यादा ऑयल कंज्यूम करेगा। तो तो इस चीज़ को आप ध्यान पे रखते हुए ये काम करना चाहिए। तो गाइस उसका बाद मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो ये एक्सेलेटर है। ये एक्सेलेटर में क्या होता है, हमारा जो एक्सेलेटर केबल होता है उसमें दिक्कत आ जाता है, ठीक है। ऑयल ज़्यादा कंज्यूम करता है और बार बार जो दिक्कत आता है कि यहाँ पे मैंने पिस्टन दिखा दिया आपको खोल के। तो गाइस मैंने आपको और एक चीज़ दिखाया है कि यहाँ पे आप देख सकते हो एक पिस्टन है पीछे, फिर से मैं प्ले कर दे रहा हूँ साइड पर, तो आप देखिए तो ये पिस्टन का जो कनेक्शन होता है वो डायरेक्ट एक्सेलेटर से होता है। उसमें अगर आपका ख़राबी आ जाता है तो उसमें ख़राबी कैसे आता है, यहाँ पे एक यहाँ पे केबल जाता है पूरा नीचे, जो हम खींचते हैं केबल की मदद से हम खींचते हैं, तो उस केबल में भी प्रॉब्लम आ सकता है। उस केबल में जाम हो जाएगा या बहुत लेट हो जाएगा, हमने चेंज नहीं किया है तब भी जाके ये प्रॉब्लम हो सकता है। तो ये कुछ चीज़ें आपको फाइंड आउट करना है। आई होप कि आपको हंड्रेड परसेंट आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर कोई भी किसी भी जगह पर आपका गाड़ी अगर बंद होता है, किसी भी जगह पर आपका गाड़ी कुछ प्रॉब्लम होता है, स्टार्ट का प्रॉब्लम होता है, तो आप, तो इस चीज़ों को आप ध्यान पे रखते हुए आप काम करोगे तो आप जहाँ पर गाड़ी खड़ा होगा या रुका होगा आपको मैकेनिक्स की कोई ज़रूरत नहीं है। आप अपने हिसाब से आपका जो Auto Rickshaw है वो ठीक करके आप घर तक ले आ सकते हो। आई होप कि इस वीडियो के ज़रिए मैंने आपको बताने की कोशिश किया है कि किस किस वजह से आपका जो स्टार्ट ज़्यादा ऑयल कंज्यूम करता है उसका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर ये कुछ चीज़ें आप ध्यान पे रखते हुए आपका ऑटो ड्राइव करोगी तो हंड्रेड परसेंट आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। आई होप कि गाइस ये वीडियो देख के आपको इतना समझ में आ चुका होगा कि किस वजह से आपका Auto Rickshaw पर ज़्यादातर ये खराबी आता है। फिलहाल के लिए इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अगर कोई भी आपका कमेंट करना है तो नीचे कमेंट कर सकते हो, मैं इस कमेंट की वजह से आपको वीडियो देने की कोशिश करूँगा। फिलहाल के लिए बाय बाय, टेक केयर।